Dear students, welcome to all in my lecture. आज जो टॉपिक हम लोग स्टडी करने जा रहे हैं उसका नाम है nomenclature of aromatic compounds having only one benzene ring. मतलब ऐसे एरोमेटिक कंपाउंड्स का NOMENCLATURE जिसमें एक बेंजीन रिंग प्रेजेंट हो। देखिए, वैसे तो किसी भी ऑर्गेनिक कंपाउंड का NOMENCLATURE अल्केन के बेसिस पर किया जाता है, जो एक्चुअल में आईयूपीएसी NOMENCLATURE के सिस्टम पर बेस्ड है। लेकिन उसके अतिरिक्त जो बहुत सारे ऐसे कंपाउंड हैं जिन्हें हम लोग ट्रेडिशनल वे में उसका NOMENCLATURE करते हैं या फिर आईयूपीएसी सिस्टम के अनुसार उसका NOMENCLATURE, NOMENCLATURE किया जाता है। तो देखिए, जो nomenclature of aromatic compounds having only one benzene system can be done either on the basis of traditional basis और on IUPAC basis as. अब देखिए, ट्रेडिशनल बेसिस क्या है कि देखिए, जैसे ये मिथाइल बेंजीन है C six H five C H three, इसका जो कॉमन नाम है वो टोलुइन है। दूसरा नाम क्या है, ये, अ, इथाइल बेंजीन है। तीसरा जो नाम है आइसोप्रोपाइल बेंजीन है, जिसे ये हम लोग क्यूमीन बोलते हैं। नेक्स्ट जो नाम है यहाँ पर ये, ये आईयूपीएसी NOMENCLATURE लेते हैं हम लोग। ये देखिए, ये आईयूपीएसी NOMENCLATURE हमने अभी डिस्कस किया है या पिछले क्लासों में ये डिस्कस करते आए हैं कि ये अल्केन के बेसिस पर, अ, किसी ऑर्गेनिक कंपाउंड का NOMENCLATURE किया जाता है। तो देखिए, ये, हम्म, जो अभी टोलुइन था या मिथाइल बेंजीन था जो ट्रेडिशनल नेम है, इसमें, अ, एक कार्बन, मैक्सिमम एक कार्बन है चेन इसमें, तो इसका नाम होगा। और ये जो सब्स्टिट्यूएंट है फिनाइल ग्रुप है, इसलिए इसका आईयूपीएसी NOMENCLATURE होगा फिनाइल मीथेन, और इसका ट्रेडिशनल नाम है ये मिथाइल बेंजीन। उसी तरह से दूसरा ये जो इथाइल बेंजीन अभी हम लोगों ने लिया था ट्रेडिशनल, अ, वे में, इसका नाम है फिनाइल इथेन, क्या कि ये फिनाइल सब्स्टिट्यूएंट है इसमें। और इसका ट्रेडिशनल नाम हो गया इथाइल बेंजीन। उसी तरह से देखिए ये जो आइसोप्रोपाइल बेंजीन है या इसको क्यूमीन कहा जाता है, तो ये देखिए ये टू पर ये फिनाइल ग्रुप है, इसलिए इसका आईयूपीएसी नाम है टू फिनाइल प्रोपेन। अब देखिए जो BENZENE SYSTEM है उसमें जो सब्स्टिट्यूएंट होगा उस बेसिस पर हम लोग इसका NOMENCLATURE करते हैं on the basis of arene substituent और टॉलुइन सब्स्टिट्यूएंट। जैसे देखिए एरीन्स है या BENZENE है सी सिक्स एच सिक्स, इसमें एक हाइड्रोजन हट गया तो ये फिनाइल हो गया और इसका ये जो बेसिस है ये फिनाइल एसिटिक एसिड है, इसका NOMENCLATURE यहाँ पर है। तो नेक्स्ट यहाँ पर है ये, यहाँ देखिए ये दूसरा ये टॉलुइन है, इससे एक हाइड्रोजन हट गया तो इसका ये इसका नाम हुआ ये बेंजाइल। तो बेंजाइल सिस्टम जैसे ये बेंजाइल क्लोराइड, बेंजाइल अल्कोहल, फिर ये बेंजाइल अमीन। उसी तरह अगर देखिए यहाँ पर ये अगर दो हाइड्रोजन हट जाता है तो इससे जो सब्स्टिट्यूएंट जो बनता है वो उसको बेंजल कहा जाता है और इस बेसिस पर ये बेंजल क्लोराइड इसका NOMENCLATURE होगा। इसी तरह से अगर तीन हाइड्रोजन हट जाता है टोलुइन सिस्टम में, इसे हम लोग ये बेंजो कहते हैं, बेंजो, जैसे बेंजो ट्राइक्लोराइड या इसका जो ए, आई NOMENCLATURE होगा alpha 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 trichloro toluene, तो या ट्राइक्लोरो मिथाइल BENZENE। तो इस तरह से ये देखते हैं कि ये अलग-अलग NOMENCLATURE किस तरह से हम लोग कर सकते हैं। अब देखिए दूसरा ये BENZENE डेरिवेटिव NOMENCLATURE, जैसे इसमें क्या है कि अगर एक सब्स्टिट्यूएंट हो BENZENE के ऊपर, there are BENZENE derivative compound which are named by prefix like halo, nitro. अगर एक सब्स्टिट्यूएंट हो तो इसका NOMENCLATURE किस तरह से करते हैं, देखिए जैसे ये हेलो BENZENE है, देखिए इसमें एक्स जो है ये हेलो ग्रुप है, फ्लोरो क्लोरो ब्रोमो आयोडो। अगर एफ यहाँ एक्स के जगह पर एफ होगा तो ये फ्लोरोबेंजीन होगा, एक्स के जगह पर ये सी एल होगा तो क्लोरोबेंजीन होगा, एक्स के जगह पर बी आर होगा तो ब्रोमोबेंजीन होगा, और एक्स के जगह पर आयोडो होगा तो आयोडोबेंजीन होगा। उसी तरह से देखिए ये नाइट्रो एनओ टू ग्रुप है, नाइट्रो ग्रुप है, तो ये प्रीफिक्स इसमें नाइट्रो लिया गया है तो इसलिए इसका नाम है ये नाइट्रोबेंजीन। अगर एनओ ग्रुप है, नाइट्रोसो ग्रुप है, तो इसका नाम है नाइट्रोसो बेंजीन। तो इस तरह से अगर ये ओ सी एच थ्री ग्रुप है, मिथॉक्सी है तो मिथॉक्सी बेंजीन। इस तरह से हम लोग देखते हैं कि ये BENZENE SYSTEM में अगर मोनो सब्स्टिट्यूएंट यानी एक फंक्शनल ग्रुप है तो उसका NOMENCLATURE हम लोग किस तरह से प्रीफिक्स लगा कर करते हैं। कुछ ऐसे फंक्शनल ग्रुप हैं जैसे कार्बोक्सिलिक ग्रुप है, एमाइड है, सल्फोनिक ग्रुप है, तो इसमें क्या है कि ये सफिक्स लगा करके इसका NOMENCLATURE किया जाता है। जैसे benzoic acid, benzene sulphonic acid, benzaldehyde, benzamide. तो इसमें जो फंक्शनल ग्रुप हुआ वो बाद में आ रहा है और प्रीफिक्स में फंक्शनल ग्रुप पहले आ रहा है। तो इस तरह से देखते हैं कि ये अलग-अलग तरीके से किस तरह से हम लोग ये NOMENCLATURE इसमें करते हैं। और नेक्स्ट जो है इसमें है ये nomenclature of di substituted benzene, यानी BENZENE SYSTEM में अगर दो फंक्शनल ग्रुप लगा हुआ हो तो यह दूसरा जो फंक्शनल ग्रुप होगा या तो ऑर्थो पर होगा या मेटा पर होगा या पेरा पर होगा, तो उस बेसिस पर हम लोग ये किस तरह से NOMENCLATURE कर सकते हैं। देखिए जैसे ये ऑर्थो पर है, ये ओजाइलिन है, वन टू डाई मिथाइल BENZENE या ऑर्थो डाई मिथाइल BENZENE। उसी तरह से दूसरा क्या है, ये one, one two dichlorobenzene या O dichlorobenzene means ortho dichlorobenzene, यानी दूसरा जो क्लोरो ग्रुप है वो ऑर्थो पोजीशन पर है। और देखिए दूसरा इस तरह से ये डाई नाइट्रोबेंजीन है, तो ये दूसरा जो नाइट्रो ग्रुप है वो मेटा पर है, इसलिए मेटा डाई नाइट्रोबेंजीन या वन थ्री डाई नाइट्रोबेंजीन। उसी तरह से देखिए ये वन फोर डाइक्लोरोबेंजीन या पेरा डाइक्लोरोबेंजीन। तो इस तरह से इसका NOMENCLATURE करते हैं। अब देखिए दूसरा इसमें ये दो फंक बेंजीन में जो दो सब्स्टिट्यूएंट हैं उसमें दोनों क्या है कि अलग अलग फंक्शनल ग्रुप है। एक जो है ओ एच है फिनोलिक है और दूसरा जो है वो नाइट्रो है। तो देखिए ये दोनों में प्रायोरिटी किसकी होगी उस बेसिस पर ये ए, ये हम लोग NOMENCLATURE करते हैं। तो जैसे देखिए इसमें ओ एच और नाइट्रो में ये ओ एच की प्रायोरिटी ज़्यादा है, इसलिए नाइट्रो ग्रुप यहाँ पर चौथे पोजीशन पर होगा, इसलिए इसको बोलेंगे यानी पेरा पोजीशन पर है तो इसे पी नाइट्रोफिनॉल कहा जाएगा या फोर नाइट्रोफिनॉल कहेंगे। उसी तरह से देखिए ये अमीनो ग्रुप है और सल्फोनिक ग्रुप है यहाँ पर, तो देखिए ये सल्फोनिक और अमीनो में ये सल्फोनिक की प्रायोरिटी ज़्यादा है, तो इसलिए देखिए ये P amino benzene sulphonic acid या four amino benzene sulphonic acid. तो इस तरह से हम लोग देखते हैं कि ये जो बेंजीन डेरिवेटिव है उसमें जो सब्स्टिट्यूएंट है तो उसका NOMENCLATURE ये अलग-अलग प्रकार से हम लोग कर सकते हैं इस सिस्टम में। तो ये देखते हैं कि ये तो एक अलग I U P S C system और उसके साथ साथ ये ट्रेडिशनल सिस्टम या I U P S C system हम लोग इसमें जहाँ पर सूटेबल होता है वो उसमें हम लोग ये यूज़ करते हैं। तो ये thank you very much. आज के लेक्चर को ही स्टॉप करते हैं।